नमस्कार साथियों, तो हम लोग देख रहे हैं Bihar SSC CGL third 2022 का PRACTICE SET। ये PRACTICE SET नंबर सात है। तो चलिए शुरुआत किया जाए। पहला क्वेश्चन कह रहा है, हाल ही में खबरों में रहा राखी गढ़ी किस राज्य में स्थित एक हड़प्पा स्थल है? तो राखी गढ़ी जो है ये एक हड़प्पा स्थल किस राज्य में है? तो ये हरियाणा में है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, थैलेसीमिया शरीर के किस अंग से संबंधित संबंधित रोग है? थैलेसीमिया शरीर के किस अंग से संबंधित रोग है? तो ये रोग है रक्त से संबंधित, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, लौंग में सक्रिय मूल तत्व कौन सा है? लौंग में सक्रिय मूल तत्व कौन सा है? तो ये तत्व है यूजिनॉल, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य में भूमि कर कितना था? तो भूमि कर जो है पहला ऑप्शन का उपज का एक बटा दो भाग, या फिर उपज का एक बटा तीन भाग, उपज का एक बटा चार भाग, उपज का एक बटा छः भाग। तो विजयनगर साम्राज्य में जो है ये भूमि कर जो है ये उपज का एक बटा छः भाग था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से किसने शपथ ली है? तो त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री के रूप में अभी मानिक साहा जो है यह भी शपथ ली है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, बच्चों को दिए जाने वाले कोविड टीका कॉर्बेक्स कॉर्बेवैक्स जो है वैक्सीन किसके द्वारा निर्मित किया जा रहा है? तो ये जो है बायोलॉजिकल ई कंपनी के द्वारा निर्मित किया जा रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, स्वीडन स्थित स्थित जो है think tank Stockholm International Peace Research Institute यानी सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट 2022 की रिपोर्ट के अनुसार हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश कौन सा अभी बना है? तो ये बना है अभी भारत बना है, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की वर्ष 2022 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सर्वाधिक शोर प्रदूषण करने वाला शहर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा प्रदूषण करने वाला शहर है ढाका, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, बिम्स्टेक का पांचवा शिखर सम्मेलन वर्चुअल तरीके से किस देश की मेजबानी में संपन्न हुआ है? तो ये हुआ है अभी श्रीलंका, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, सितार के प्रथम तार को क्या कहा जाता है? सितार के प्रथम तार को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है बाज तार, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे?
तो ये थे B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, मोहिनी अट्टम नृत्य शैली भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो मोहिनी अट्टम जो नृत्य है ये केरल राज्य से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, भारत द्वारा परीक्षण की गई पहली एंटी सैटेलाइट मिसाइल परीक्षण कौन सा है? तो ये हो जाएंगे मिशन शक्ति, जो कि एक भारत के पहली एंटी एंटी सैटेलाइट मिसाइल है ये। तो अभी परीक्षण किया गया मिशन शक्ति को, यानी ऑप्शन नंबर बी, जो कि डीआरडीओ द्वारा जो है विकसित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद एक जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है? तो वो अनुच्छेद है 279 ए, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, हैलोजन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो ये होते हैं सात होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस में हैदराबाद का निज़ाम निम्नलिखित में से कौन था? उन्नीस सौ सैंतालीस में हैदराबाद का निज़ाम निम्नलिखित में से कौन था? तो वो था उस्मान अली था, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, विकास के डोनट मॉडल का उद्देश्य क्या है? विकास के डोनट मॉडल का उद्देश्य क्या है? तो ये हो जाएंगे, यह पर्यावरणीय लागत पर तेजी से विकास की कल्पना करता है, यानी ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर नहीं, सॉरी सॉरी ये हो जाएगा, ये एक ऐसी दुनिया कल्पना करता है जिसमें लोग और ग्रह जो संतुलन में पनप सके। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका उत्तर सत्रह का। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य, वनस्पति जात और प्राणी जात किस प्रकार के संसाधन है? तो ये संसाधन है जैव संसाधन, यानी ऑप्शन ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा द्वीप प्रवाल द्वीप है? तो ये हो जाएंगे लक्षद्वीप, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनचास में प्रावधान है दायित्वों का क्या क्या प्रावधान है अनुच्छेद एक सौ उनचास में? तो ये अनुच्छेद एक सौ उनचास में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा के कर्तव्य और शक्ति का जो है बारे में बताया गया है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत संसद विधि द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वेतन, भत्ते और पेंशन संबंधित नियम निर्धारित करती है? तो ये अनुच्छेद हो जाएंगे अनुच्छेद दो सौ इक्कीस, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संविधान के आपात उपबंध से संबंधित है?
अनुच्छेद तीन सौ साठ, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन या फिर सभी हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे? तो ये सभी जो है ये आपात उपबंध से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है ये राष्ट्रीय आपात से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन जो है ये राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ साठ जो है ये वित्तीय आपात से संबंधित है। यानी ये तीनों जो है ये आपात उपबंध से संबंधित है, यानी इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रोन का मान कितना होता है? एक माइक्रोन का मान होता है ten to the power minus six metre, यानी ऑप्शन नंबर बी। अब माइक्रोन को जो माइक्रोन भी कहा, माइक्रोमीटर को जो है वह माइक्रोन भी कहा जाता है और जिसे म्यू से डिनोट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी पिंड का भार क्या होता है? किसी पिंड का भार ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का क्या कारण है? पानी की बूंदें जो है ये तैलीय पृष्ठ पर नहीं चिपकता है, क्या कारण है? तो इसका कारण है असंजक बल का अभाव, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्षा का पीएच मान जब डैश से कम हो जाता है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाता है। तो किससे कम हो जाएगा जो अम्लीय वर्षा कहलाएगा? तो वो हो जाएंगे five point six, five point six से कम हो जाएगा तो वो अम्लीय वर्षा कहलाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? पहला है, जंतु कोशिका में लवक नहीं पाए जाते हैं। दूसरा है, पादप कोशिका में कोशिका भित्ता कोशिका भित्ति जो पाई जाती है। तीसरा कह रहा है सिलिया केवल पादप कोशिका में पाया जाता है। इसमें से कौन सा कथन जो है गलत है? तो ये गलत हो जाएंगे तीसरा नंबर, सिलिया केवल जो पादप कोशिका में पाया जाता है, ये बिल्कुल गलत है। इसका जो है सिलिया जो है ये केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है और इसका कार्य होता है कोशिका गति को प्रदान करना, मुख्य कार्य होता है। तो तीसरा यानी केवल थ्री हो जाएगा इसका उत्तर, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में गठिया रोग होने के कारण शरीर के रक्त में कौन सा एसिड का स्तर बढ़ जाता है? जब मनुष्य में गठिया रोग हो जाता है तो शरीर के रक्त में कौन सा एसिड का स्तर जो बढ़ जाता है? तो ये बढ़ जाता है यूरिक एसिड, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन या विद्रोह के प्रमुख नेता कंपा राम एवं भगत सिंह थे? तो वो थे तेभागा आंदोलन में, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक अठारह सौ सत्तावन the great revolt के लेखक कौन है? तो वो लेखक हो जाएंगे अशोक मेहता, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। अगला क्वेश्चन है, बाबर की पुस्तक बाबरनामा में किन दो हिंदू राज्य का उल्लेख किया गया है? तो इसमें किया गया है विजयनगर और मेवाड़ को किया गया है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य में कितने राजवंशों ने शासन किया था?
तो विजयनगर जो है साम्राज्य में ये कुल चार राजवंशों ने शासन किया था, जो कि था संगम वंश था, सालू वंश था, तुलु वंश था और एक था आरवीडू वंश। ये चारों ने विजयनगर साम्राज्य में जो है ये शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, किस विदेशी यात्री को यात्रियों को राजकुमार के नाम से जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है वे ह्वेन सांग को। ह्वेन सांग को जो यात्रियों को राजकुमार के नाम से जाना जाता है और वर्तमान में जो है इसे शाक्य मुनि भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भीमबेटका जो है वो गुफाओं के चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक the commissioner for lost causes के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? कह रहा है पुस्तक the commissioner for lost causes के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो वो हो जाएंगे अरुण शौरी, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2023 को किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? तो वो किया है मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में जब देश का लगभग सभी राज्यों की अर्थव्यवस्था में सिकुड़न दर्ज की गई थी तो बिहार की अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई? तो बिहार में जो है ये ढाई परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है, मैंने ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, मानसून शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो मानसून शब्द की उत्पत्ति जो है ये अरबी भाषा से हुई है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सात निश्चय योजना टू को किस वर्ष लाया? तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सात निश्चय योजना टू को दो हज़ार इक्कीस में लाया और पहला जो है सात निश्चय योजना जो है पहला ये लाया था 2015 में और टू जो लाया है ये 2021 में लाए हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अग्नि पी प्रक्षेपास्त्र की पारस क्षमता क्या कितना है, यानी इसका रेंज कितना है? तो इसका रेंज जो है ये हज़ार से दो सौ दो हज़ार किलोमीटर तक है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, भूपर्पटी में भूपर्पटी में कार्बन का अनुमानित प्रतिशत कितना है? तो कार्बन का अनुमानित प्रतिशत जो है zero point zero two five प्रतिशत है, zero point zero two five प्रतिशत है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, 1950 में सर्वोदय योजना का मसौदा किसने तैयार किया था?
तो 1950 में जो सर्वोदय योजना का मसौदा किया था तैयार जेपी नारायण, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, जेनर ने सर्वप्रथम किस रोग का टीका बनाया? तो जेनर जो है ये चेचक का टीका बनाया था, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अरविंद पनगारिया टास्क फोर्स 2015 में अरविंद पनगारिया की अध्यक्षता में बनाया गया, जिसका उद्देश्य क्या था? जिसका उद्देश्य था भारतीय निर्धनता का आकलन करना, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग में कब से कब तक की अवधि के लिए सिफारिश की है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग में जो है ये एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से इकतीस मार्च दो हज़ार छब्बीस तक की गई है, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसन्नता सूचकांक दो हज़ार बाईस में भारत का रैंक कितना है? तो इसमें भारत का रैंक जो है एक सौ छत्तीसवां है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय के समय में तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था? तो ये हुआ था लॉर्ड डफरिन के समय में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसको। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय मुद्रा का प्रतीक रुपया कब लागू, कब जारी किया गया था? भारत में राष्ट्रीय मुद्रा का प्रतीक चिन्ह जो है ये रुपया जो है कब जारी किया गया था? तो ये जारी किया गया था 2010 में, और इसका डिजाइन जो है उदय कुमार ने बनाया था। अगला क्वेश्चन है, पद्मा किस फसल का उन्नत किस्म है? तो पद्मा जो है एक धान का जो है ये उन्नत किस किस्म का फसल है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किसने प्रस्तावित किया था? तो इसे किया था ए जी टांसले ने, यानी ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों आज का सेट यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।